इस वीडियो में हम सीखेंगे कैसे दूसरे का व्हाट्सएप चैट हिस्ट्री अपने मोबाइल में देख पाएंगे या फिर दूसरे का व्हाट्सएप कैसे अपने मोबाइल में यूज़ कर पाएंगे। तो अधिक जानकारी के लिए वीडियो पूरा देखिएगा और वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। सबसे पहले आपको अपने मोबाइल के क्रोम ब्राउज़र open करना होगा। उसके बाद आपको WhatsApp डॉट कॉम पर जाना होगा। WhatsApp डॉट कॉम पर जैसे आ जाइएगा उसके बाद आपको थ्री डॉट दिख रहे हैं, इस पर क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद आपको रिक्वेस्ट डेस्कटॉप मोड दिख रहा है, इस पर क्लिक करना होगा। जो चेक बॉक्स था उसको टिक करना होगा। उसके बाद आपको यहाँ पे देखिए व्हाट्सएप वेब दिख रहा होगा, इस पर आपको क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद अब जिसके भी मोबाइल का व्हाट्सएप अपने मोबाइल में देखना चाहते हैं या फिर चलाना चाहते हैं उसका मोबाइल आपको लेना होगा। एग्जाम्पल के लिए आपको स्क्रीन पर दूसरा मोबाइल दिख रहा है, इसी मोबाइल का व्हाट्सएप इसमें चलाऊंगा। तो सबसे पहले इसका WhatsApp open करते हैं। उसके बाद आपको भी ऐसा ही open करना होगा और थ्री डॉट पर जाना होगा। व्हाट्सएप वेब लिखा हुआ आ रहा है, इस पर क्लिक करना होगा। और ये जो अभी क्यूआर कोड दिख रहा है दूसरे मोबाइल में, इस क्यूआर कोड को इस मोबाइल में स्कैन करना होगा, जो कि स्कैन कर चुका हूँ। अब देखिए ये मोबाइल में ऑटोमेटिक जो है यहाँ पे कुछ हो जाएगा और व्हाट्सएप खुल के आ जाएगा इस मोबाइल का, जो कि आप अभी देख पाएंगे। देखिए सेम जो है यहाँ पे देख सकते हैं, ये देखिए सेम आप देख पा रहे हैं। तो इस तरह करके व्हाट्सएप open हो चुका है। लेकिन रुकिए रुकिए, और भी जब बताना ज़रूरी है। सबसे पहले तो यहाँ पे फिर से थ्री लाइन पर क्लिक कीजिएगा इस वाला मोबाइल में। तो यहाँ पे देखिए व्हाट्सएप वेब लिखा हुआ आ रहा है, इस पर क्लिक कीजिएगा तो देखिए आप बता रहा है कि ये मतलब क्रोम ब्राउज़र में व्हाट्सएप अभी एक्टिव है। कितना देर पहले एक्टिव हुआ था वो सब कुछ यहाँ पे लिख के आ जाता है। जैसे अभी लॉगिन है तभी नहीं दिखा रहा है, ठीक है। तो यहाँ से जैसे कि चाहे तो लॉग आउट कर सकते हैं, ऑटोमेटिक यहाँ से लॉग आउट हो जाएगा दूसरे मोबाइल में, जिस मोबाइल में आपका व्हाट्सएप चल रहा होगा या फिर दूसरे का व्हाट्सएप अपने मोबाइल में चला रहे होंगे। उसके बाद अब देखिए यहाँ पे मान लीजिए ये तो हो गया, तो आपके माइंड में ये रहा हो, आ रहा होगा कि मैं एनी टाइम तो ऐसे open करके व्हाट्सएप ब्राउज़र नहीं रख सकता हूँ, तो कोई बात नहीं है। जैसे कि अभी इसको हटा देते हैं, ये देखिए ऐसे करके हटा दिए, ठीक है ना, तो ये हो गया। तो अगर हम चाहे तो वापस फिर से व्हाट्सएप वेब पर जा सकते हैं और जाने के बाद देखिए ऑटोमेटिक वो बन के आ जाएगा। जैसे कि यहाँ पे थ्री लाइन पे फिर से क्लिक करते हैं, थोड़ी सॉरी थ्री डॉट पर, उसके बाद यहाँ से रिक्वेस्ट डेस्कटॉप मोड पर क्लिक कर दिया हूँ और देखते हैं व्हाट्सएप वेब पर क्लिक करके, तो ये व्हाट्सएप वेब रहा, इस पर क्लिक करते हैं तो देखिए ये व्हाट्सएप जो मैं इस मोबाइल का इसमें अभी चलाया था वो एक्टिव है। तो आप देख सकते हैं ये एक्टिव है, ठीक है ना। अब चाहे तो कोई भी व्हाट्सएप खोल के उसका सारा जानकारी यहाँ पे देख सकते हैं। आप चाहे तो मैसेज पढ़ सकते हैं, मैसेज किसी को भेज सकते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। ये देखिए यहाँ से आप किसी को भी मैसेज भेज सकते हैं, वीडियो कर सक कॉलिंग कर सकते हैं, कुछ भी आप कर सकते हैं।
तो उम्मीद करता हूँ ये छोटी सी इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आया होगा, इस वीडियो से आपको फ़ायदा होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो कृपया लाइक कीजिएगा और चैनल को SUBSCRIBE जरूर कीजिएगा और साथ में ऑल नोटिफिकेशन को ज़रूर दबा दीजिएगा। मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा।